क्या दिल्ली में Afghanistan का दूतावास बंद हो जाएगा? फिलहाल हालात यही लग रहे हैं, क्योंकि विदेश मंत्रालय को दिल्ली के Afghanistan दूतावास से एक बिना हस्ताक्षर के नोट वर्बल मिला है, एक नोट भेजा गया है उनको। इसमें कहा गया है कि दूतावास को चलाने के लिए पैसों की कमी के कारण दूतावास को बंद किया जा रहा है। ये भी कहा गया है कि विदेश मंत्रालय से हमने मदद मांगी थी, लेकिन हमको मदद मिली नहीं, डिप्लोमेटिक वीजाज भी हमको नहीं मिले, ये आरोप लगाया गया है। ये भी कहा गया है कि भारत ने जब से काबुल में अपना मिशन 2022 में, यानी तालिबान के आने के बाद शुरू किया है, तब से उनका रुख बदला है, ये आरोप लगाया गया है। लेकिन सूत्र जो हमें बता रहे हैं उसके मुताबिक ये जो नोट भेजा गया है उसकी प्रामाणिकता, ऑथेंटिसिटी उसकी क्या है, उसकी जांच की जाएगी। इसकी एक वजह है, वजह ये कि Afghanistan के जो राजदूत हैं फरीद मामुंजई, वो भारत छोड़ चुके हैं। अधिकतर जो राजनयिक वहाँ पर पोस्टेड थे वो भी भारत छोड़ चुके हैं। अलग-अलग किसी किसी देश में वो मौजूद हैं और सूत्रों के मुताबिक ये भी कहा गया है कि आ, कई महीनों से फरीद जो हैं वो लंदन में हैं, बाकी जो हैं वो किसी और देश में है, अमेरिका, कनाडा, यूके, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, ऐसी जगहों पे बाकी ने शरण ली है जो यहाँ राजनयिक मौजूद थे। अब इसके बाद ये हुआ है कि दूतावास में आपसी झगड़े की भी बात सामने आई है, ये सूत्र बता रहे हैं। तालिबान ने अपनी तरफ से एक प्रतिनिधि वहां पर अपॉइंट करने की कोशिश की, लेकिन फरीद मामुंजई और बाकी स्टाफ ने ऐसा होने नहीं दिया, उन्होंने इस कोशिश को नाकाम कर दिया। इसके अलावा एक्टिंग एम्बेसडर जो वहां पर आ, मोसा नाइमी है वो इस वक्त मौजूद हैं। एजुकेशन अटैची जो है वो वहाँ पर मौजूद हैं, यानी शिक्षा दीक्षा जो है वो, आ, वो देखते हैं। तो ये लोग वहाँ पर मौजूद हैं, कार्यवाहक हैं जो अभी के एम्बेसडर हैं। तो जब ये भी बताया जा रहा है कि जल्दी ये भी चले जाने वाले हैं और उसके बाद जो देखरेख होगी यहाँ के Embassy की वो भारतीय स्टाफ जो है वो करेगा। अभी तक किसी भी देश ने तालिबान को मान्यता नहीं दी है। पंद्रह देश भारत समेत का, काबुल में अपना मिशन चला रहे हैं, लेकिन रूस, चीन, पाकिस्तान और सेंट्रल एशिया के कुछ देशों ने इस बात की इजाज़त दी है कि तालिबान के प्रतिनिधि वहां पर उनके देश में मौजूद हों, हालांकि मान्यता नहीं है। लेकिन इस सब के बीच यहाँ पर दिल्ली में जो जो दूतावास है Afghanistan का, उसके बंद होने की हालत हो गई। हालांकि ये भी आपको बता दूं कि जो कंसुलेट है जो मुंबई में या हैदराबाद में है, उनका कहना है कि वो काम जारी रखेंगे उन सभी अफगानियों के लिए जो यहाँ भारत में मौजूद हैं। लेकिन दिल्ली का जो दूतावास है Afghanistan का, वो बंद हो जाएगा तीस सितंबर के बाद, ऐसा माना जा रहा है।